हेलो फ्रेंड्स, Rashmi Ki Atrangi Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ लाल मिर्च का भरवा अचार। तो बाकी मसाले और तेल वो मैं बाद में बताऊंगी। सबसे पहले मैं ये मिर्च कैसे कट करते हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए लाल मिर्च है, ये बहुत मोटी-मोटी होनी चाहिए। मैं आपको बता देती हूँ कैसी एकदम परफेक्ट होगी। मेरे को भी बहुत अच्छी मिर्च नहीं मिली है, लेकिन कुछ इसमें ऐसी अच्छी भी है जो कि मैं आपको बता सकती हूँ कि ऊपर में मोटा होना चाहिए, ज़्यादा फैला हुआ, और नीचे में कम। और बहुत सारी मिर्चें इस तरह की भी होती हैं जो कि नीचे में भी थोड़ी सी मोटी होती है। ऐसी मिर्च होनी चाहिए इस टाइप की, ये देखिए। और बहुत ज़्यादा लंबी आप ना लें और पतली वाली तो बिल्कुल भी ना लें। ये देखिए जैसे कि ये पतली है तो इसके अंदर भरने में दिक्कत होगी, ये देखिए। और ये किस्म भी अलग होती है। ये जो है ये उतनी तीखी मिर्च नहीं होती, लेकिन ऐसी वाली तीखी भी होती है। तो इस बात का आप ख्याल रखें कि मीडियम, बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो, तो उस हिसाब से लीजिए। तो चलिए आगे मैं बताती हूँ। इसको कट करने के लिए और इसको भरने लायक तैयार करने के लिए इन चीज़ों की आवश्यकता होती है। ये चार चीज़ें मैंने इसलिए ली है। एक तो छुरी है तो इसको कट करना है, और ये मैंने कई तरह के इसलिए लिए हैं क्योंकि इसमें मिर्चें कई साइजेज की हैं, तो कौन सी मिर्च किससे कट होगी तो चलिए आगे आप देख ही लेंगे कैसे क्या करना है। इसको हमने सबसे पहले धो दिया है, साफ़ कर दिया है और एक आध घंटे हमने धूप में सुखा लिया है। तो देख सकते हैं आप थोड़ी थोड़ी डंडी सूख गई है और बाकी ये हरा पोर्शन है सभी मिर्चें में। बिल्कुल ताज़ी थी लेकिन हमने सुखा दिया थोड़ा सा। और अगर आप इसको जल्दी करना चाहते हैं, धो के और सूती कपड़े से इसको पोंछ दें तो जल्दी से सूख जाएगा। और ये काम आप एकदम सवेरे ही करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो देखिए ये मैं कट कर रही हूँ यहाँ से, ये देखिए, ये देखिए, ये इस तरह से मैं कट कर रही हूँ। तो इनमें से सबसे अच्छा मेरे को यही लगता है क्योंकि इसमें इधर-दरापन जो है दोनों तरफ है। और इसको करना क्या है कि लेफ़्ट हैंड से इसको पकड़ना है और राइट से हमें ये देखिए, ये जो है ना कट, ये एक दो तीन और ये चार, ये इस चीज़ को हमें अच्छे से पकड़ के, बहुत लोग इस काम को सही ढंग से कर नहीं पाते हैं और उन्हें दिन भर लग भी जाता है और सही से अच्छा होता भी नहीं। इसको आप इस तरह से घुमा दें और घुमा देंगे सावधानी से, तो ये देखिए आपका हाथ भी नहीं लगा, बिल्कुल भी नहीं, कुछ कहीं भी नहीं। और इस तरह से आप इसको झाड़ दें इसी से। ये देखिए बिल्कुल ये खाली हो चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल अंदर तक कुछ भी नहीं है। और इसी तरह से ये मोटी वाली एक और मिर्च मैं ले रही हूँ। तो ये देखिए बहुत सावधानी से इसको इस तरह से ये, और इसको पकड़ना है बिल्कुल ग्रिप के साथ अच्छे से, और इसको धीरे धीरे इस हाथ की सहायता से थोड़ा सा इसको घुमाना है और हल्का सा इधर से भी जोर लगाना है, हल्का सा, बहुत हल्का हल्का, और नीचे तक ले जाइए आप, जैसे कि मैं लेके गई हूँ बिल्कुल नीचे तक। और सावधानी रखना है कि मिर्चें फटे नहीं। और देखिए हल्का सा मैंने और भी चला दिया तो ये देखिए निकल आई हैं सारी बीजें और गूदे सारे निकल गए हैं, बिल्कुल अच्छे से कट गया है। अब इसको फिर से हमें ये वाला प्रोसेस बहुत अच्छे से जैसे ही हो जाता है फिर आप बहुत अच्छा बना सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल खाली हो चुका है, कुछ नहीं है इसमें। और ये थोड़ा सा ख़राब पोर्शन है, इसको हमें थोड़ा सा कट कर देना है हल्का सा। और देखिए इसी तरह से अगर ये पतली मिर्च आपको मिलती है तो ये भी मैं आपको बता देती हूँ कैसे होगा। ये देखिए बिल्कुल पतली मिर्च है, ये अंदर तक कैसे जाएगा तो उसके लिए हमें ये वाला इस्तेमाल करना होगा क्योंकि ये इसका ये पोर्शन पतला है। तो वही प्रोसेस करना है, सेम प्रोसेस। ये देखिए बहुत सावधानी से, जितनी पतली मिर्च होती है उतनी ही सावधानी से, और धीरे धीरे आपको अंदर की ओर भी घुसाते जाना है। और ये देखिए कोई कोई मिर्च जल्दी से नहीं निकलती, ये देखिए ये निकल गया बिल्कुल। ये देखिए अब फिर से इसको झाड़ना है, लेकिन पतली मिर्च के नीचे के गूदे रह जाते हैं तो उसके लिए हमें क्या होता है, ये देखिए आप देख सकते हैं, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं, अंदर में थोड़े से गूदे रह गए हैं, ये देखिए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि कोई और चीज़ नहीं लेनी है, बस इसी को थोड़ा सा और सावधानी से, क्योंकि इसका ये पोर्शन भी पतला है और इन सब के मोटे हैं, तो ये वाला पोर्शन ये हल्का हल्का इस तरह से घुमा घुमा के चला चला कर करके, देखिए थोड़ी थोड़ी आवाज़ भी आ रही है। जब तक फिनिश नहीं करते इसको तो बढ़िया अचार नहीं बनता। यही बारीकियां कर लीजिए शुरू में तो अचार में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
ये देखिए बिल्कुल खाली हो चुका है, सारा गूदा निकल चुका है। तो इसी प्रोसेस से हम सारे मिर्चों को इस तरह से खाली कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने सारी बीज और गूदे निकाल लिए हैं और इसको इस तरह से रखना है कि ये खड़े खड़े रख देना है, जिससे कि और इस तरह से कि धूप जिधर से आपकी आ रही हो और अंदर तक धूप जा सके। और इसको कम से कम दो तीन घंटे इसको सूखने देना है और ज़रूरत पड़े तो इसको घुमा घुमा कर करके भी जिधर धूप जाए उधर आप तरह से सुखा लें। और ये देखिए ये सारा मैंने बीज और गूदे निकाल लिए हैं। अगर आप चाहें तो सिर्फ ये बीज और ये वाला गूदा करें और इस पोर्शन को, इस वाले पार्ट को फेंक दें, लेकिन मैंने इसको निकाला है और बिना किसी तकलीफ़ के। ये देखिए ये यहाँ पे डंडी मैंने पकड़ी है, कहीं कोई अगर आपको ज़्यादा तकलीफ़ है तो आप ग्लव्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये देखिए दोनों तरफ से मैंने ये देखिए ये निकाल लिया बिना हाथ को जलाए हुए, बिना कुछ किए हुए। जलन कुछ नहीं होगी क्योंकि हमने हाथ से छुआ ही नहीं है। तो अगर आप चाहें तो निकाल लें और नहीं निकालना चाहें तो कोई बात नहीं। अब इन सबको हमें दरदरा जार में पीस लेना है और उसके बाद मिर्च के साथ ही सूखने दे देना है, बिल्कुल इस तरह से फैला फैला कर कर करके, लेकिन इसको दरदरा कर लेना है पहले। तो ये देखिए ये गूदा और बीज मैंने दरदरा कर लिया है। ये देखिए कितना दरदरा होना चाहिए वो मैं दिखाना चाह रही हूँ। वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन फिर भी इसको आप एक एक स्टेप देखेंगे तो बहुत बढ़िया अचार बनेगा। ये देखिए अब इसको सूखने दे देना है और बार-बार इसको चला चला के एकदम सूखा कर लेना है। काफ़ी कुछ 80% इसको सुखा देना है, 70% भी सूख जाए तो कोई बात नहीं है। तो फ्रेंड्स फाइनली ये मिर्च हमारी सारी की सारी सूख गई हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं इसी पॉज में मैंने इसको सुखाया था जिससे कि सीधी धूप इसके अंदर जा सके। और ये चार घंटे तकरीबन मैंने सुखाया है और 500 ग्राम मिर्च थी हमारी। और ये भी देखिए आप देख सकते हैं इसका जो पल्प और बीज जो निकले थे वो भी देखिए 80% हमने सुखा दिया है और इसको ग्राइंड भी कर दिया है। ग्राइंड करके सुखाया था इसी बर्तन में हमने। तो चलिए इसी में हमें मसाला भी बनाना है। तो बाकी मसाले आपको मैं बता देती हूँ कि क्या और कितना डालना है। तो देखिए ये आप देख सकते हैं, ये है हल्दी 50 ग्राम, 50 ग्राम लाल मिर्च है, 100 ग्राम ये सरसों जो कि हमने पीली सरसों ली है, इसको पीसा है घर में ही, ग्राइंड किया है। ये 250 ग्राम नमक है और ये 100 ग्राम AMCHUR POWDER है और ये है पंचफोरन, और ये है एक बड़ी चम्मच चीनी, आप पीसी भी ले सकते हैं। और ये है काला नमक, ये है काली मिर्च और ये है सरसों का तेल। ये कच्चा सरसों का तेल है, इसको हमने गरम नहीं करना है। और ये है हींग, जो कि अभी मैं इसको गरम करूँगी, भुनूँगी। और ये है मेथी दाना दो बड़ी चम्मच, तो इसको भी मुझे रंग बदलने तक इसको भुनना है। और इसमें मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि सारे ये मसाले जितने मैंने क्वांटिटी बताई है उतना सब कुछ मुझे डालना नहीं है, कि इसमें हो सकता है कि थोड़ा सा कम, क्योंकि इसमें चखना पड़ता है, टेस्ट करके देखना पड़ता है कि कौन सी चीज़ ज़्यादा है, कौन सी चीज़ कम है। क्योंकि अलग अलग ब्रांड्स के अगर चीज़ें लेते हैं हम लोग तो वो थोड़ा सा कम ज़्यादा हो जाता है। जैसे कि ये AMCHUR POWDER अलग-अलग ब्रांड्स के अलग-अलग थोड़े से टेस्ट होते हैं जो सब लोग नहीं जानते। और ये नमक है, नमक अगर आप अच्छा वाला लेंगे तो थोड़ा सा लगता है और कुछ ऐसा वैसा ले लेंगे तो वो थोड़ा ज़्यादा लगता है। तो इसी वजह से इसको टेस्ट करना पड़ता है। मिर्च, लाल मिर्च भी ऐसी ही होती है कि कोई ज़्यादा तीखी होती है, कोई कम तीखी होती है, और बाकी चीज़ें तो ऐसी होती हैं जैसी हैं। तो चलिए आगे की कार्रवाई करें। तो चलिए बनाना शुरू करने के लिए सबसे पहले मैं ये मेथी दाना भून रही हूँ। रंग बदलने तक भुनना है। आज मैंने मीडियम रखा है, थोड़ा सा और तेज़ कर लेती हूँ जिससे जल्दी हो जाए। अभी कढ़ाई गर्म नहीं हुई है। अब ये देखिए होने लगा है। अब मैं एक रिक्वेस्ट और आप लोगों से करना चाहती हूँ कि इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। जब तक पूरी तरह से देखेंगे नहीं तब तक बहुत अच्छा अचार आपका नहीं बनेगा। ये देखिए ये चटक गया है। अब गैस मैं बंद कर रही हूँ। ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। और गैस बंद करने के बाद ये लास्ट में मैं हींग डाल रही हूँ। हींग बहुत ज़्यादा भुनना नहीं चाहिए। तो चलिए ये तो हो गया है। अब इसको मैं ग्राइंड करूँगी। तो फ्रेंड्स अब कौन सा मसाला कितना डालना है, इसका प्रोपोर्शन क्या रहेगा, ये देख लेते हैं। तो ये देखिए ये सूखी मिर्च जो है, जो हमने पल्प ग्राइंड करके रखा था वो है। और ये मैंने पीली सरसों डाल दी है, थोड़ा सा बचाया है। अब मैं ये AMCHUR POWDER डाल रही हूँ। AMCHUR POWDER आप हमेशा छान कर डालें क्योंकि इसमें कभी-कभी गुठलियाँ हो जाती हैं। इसमें से भी मैंने थोड़ा सा बचाया है।
ऐसा करके मैं इसलिए आपको दिखा रही हूँ जिससे कि अगर आपके पास नाप या तोल का साधन ना हो तब भी आप अच्छा प्रोपोर्शन डाल के आप बना सकते हैं, सही मात्राएं डाल सकते हैं। ये 250 ग्राम नमक है, तो मैं ये देखिए ये भी मैं थोड़ा सा बचा रही हूँ, थोड़ा थोड़ा। मैं लास्ट में आपको बता दूंगी कि कौन सी चीज़ कितनी डाली गई है, वज़न और मात्रा दोनों बता दूंगी। और ये चीज़ें जो है, ये काला नमक है तो ये तो हमें पूरा ही डालना है। एक बड़ा चम्मच हमने लिया था। और काली मिर्च है, ये भी एक छोटी चम्मच ली थी हमने। और इसके अंदर हमने मेथी दाना भून के, मेथी दाना और चीनी एक बड़ी चम्मच ली थी हमने, और हींग, ये तीनों मिला करके हमने इसको ग्राइंड किया है। तो ये सारा मैं डाल रही हूँ। और ये है तीन बड़ा चम्मच PANCH PHORAN। PANCH PHORAN भी मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगी कि PANCH PHORAN में क्या-क्या चीज़ें हमने डाली हैं। तो इसमें मैं दो चम्मच मैं अभी डाल रही हूँ। और ये है हल्दी, ये हल्दी पूरी जाएगी 50 ग्राम, लेकिन लाल मिर्च मैं थोड़ा कम डालूंगी। ये 50 ग्राम ये भी है, लेकिन मैं इसको स्पून से नाप कर डालूंगी। तीन बड़ा चम्मच मैंने तकरीबन डाला है, करीब करीब हाफ ये डल गया है, यानी कि 25 ग्राम। और देखते हैं आगे कितना डलता है। अब इन सबको मैं मिक्स करूंगी और उसके बाद इसको टेस्ट करना होता है। टेस्ट करके देख लेंगे कि ज़्यादा इसमें खटास ज़्यादा हो रही है या मिर्च ज़्यादा हो रही है या नमक। एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स आप सबसे कि इस वीडियो को आप एंड तक अच्छे से आप इसको देखें, स्किप ना करें, जिससे कि आपको मसाले सही पता चलें कि कितना कौन सी चीज़ डाली गई है और कैसे मिक्स किया गया है और किस तरह से ग्राइंड किया गया है। जैसे कि हमने तीन चीज़ों को एक साथ ग्राइंड किया तो आसानी हुई। एक चम्मच चीनी आप नहीं पीस सकते या ज़रा सी हींग, अगर आपके पास पाउडर हींग का पाउडर है तब तो कोई बात ही नहीं है।
तो इसको आप एंड तक देखेंगे, चाहे अचार हो या सब्जियां, अगर मात्राएं सही डली होती हैं चीज़ों की तो बिल्कुल कोई शक नहीं होता है कि स्वाद अच्छा होगा। ये वाला अचार तो साल भर रह जाता है, साल से ज़्यादा भी अगर बच गया है तो आप खा सकते हैं। तो देखिए ये सारा मिक्स हो गया है। ये थोड़ा सा मैं इधर इसलिए रख रही हूँ कि कभी-कभी मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा खटास ज़्यादा हो सकता है। तो चलिए ये सारा मिक्स हो गया। अब मैं इसको टेस्ट करके देखूँगी कि इसमें कौन सी चीज़ अभी और डलेगी। और एक चीज़ और बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि ये मसाला अगर इतनी मिर्च भरने के बावजूद अगर बच जाए तो कोई चिंता की बात नहीं, चाहे तो आप और मिर्च भर लें। इसमें थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें मैं और डालूँगी। हाफ table spoon ये डालूँगी मैं, और आधा ही ये भी डालूँगी नमक। ये मैं पूरा भी डाल सकती हूँ। चलिए मैं पूरा ही डाल दे रही हूँ, 100 ग्राम पूरा लग गया है ये। AMCHUR POWDER 2 बड़ा चम्मच बच गया है। चलिए मैं डिस्क्रिप्शन में सारा लिख दूंगी कि कौन सी चीज़ कितनी डली है, और वैसे तो आप देख ही सकते हैं। थोड़ा सा ये भी मैं डालूंगी, आधा बड़ा चम्मच बस मैंने बचा लिया है, ये नहीं डालना है मुझे। हल्दी तो मैंने सारा डाल ही दिया था। अब इसमें मैं तेल मिला दूंगी। तो तेल करीब 200 ग्राम लिया है मैंने, और तेल तो उसी हिसाब से डलना है जिसमें ये मिक्स हो जाए, थोड़ा गीला गीला सा हो जाए। तो चलिए मैं मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। इसको सिर्फ मुझे भुरभुरा करना है, बिल्कुल गीला गीला नहीं बनाना है, इसको भुरभुरा करना है। तो चलिए भुरभुरा कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से, भरने के लायक बिल्कुल रेडी है ये मसाला। तो अब ये देख लेते हैं कि क्या-क्या कौन सी चीज़ कितनी लगी है। तो देखिए ये हल्दी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, 50 ग्राम लगा है। ये सरसों भी पूरा ही लग गया, 100 ग्राम।
AMCHUR POWDER ये करीब एक table spoon बचा है, यानी 10 ग्राम समझ लीजिए, तो ये बचा है ये बस। और ये नमक करीब 50 ग्राम बचा है, क्योंकि ये भारी होता है, 250 ग्राम था तो इसलिए 50 ग्राम, यानी कि 200 ग्राम इसमें नमक लगा है। और तीन बड़ा चम्मच इसमें हमने PANCH PHORAN डाला था, तो ये आधी चम्मच। और ये है 50 ग्राम लाल मिर्च थी, तो इसमें हमने साढ़े तीन बड़ी चम्मच डाल दिया है, तो इसमें करीब दो चम्मच बच रहा है। उस हिसाब से लगभग 30 ग्राम लग चुका है। तो मिर्च तो थोड़ा बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं और खटास भी थोड़ा बहुत हरी वाली भी मिर्च भर सकते हैं। इस तरह से अचार रह सकता है, उसी तरह से ये मसाला भी आराम से रह सकता है। कोई भी किसी भी अचार में आप ये मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी खा सकते हैं। तो अभी मैं टेस्ट करके देख रही हूँ, कम हो सकता है, बाकी चीज़ें तो ऐसी डालनी पड़ेगी, जितना हमने डाला है तभी सही होगा। तो चलिए अब भरना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें दो तीन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी, जैसे कि ये सलाइयाँ हैं, एक मोटी और एक पतली। सरसों का तेल भी हमने 200 ग्राम लगभग लिया था, तो ये सारा लग चुका है, ये छोटी सी चम्मच। और अब मैं भरना स्टार्ट कर रही हूँ। तो ये देखिए ये मिर्च है, ये ऊपर से सूख जाने के कारण थोड़ी सी श्रिंक हो जाती है। ये थोड़ा सा लिया और इस तरह से डाल दिया। ये आप इस तरह से डालते जाएं और ये स्पून का पीछे का हिस्सा भी यूज़ हो जाता है, ये इस तरह से। अगर आपके पास सलाइयाँ नहीं हैं तो कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। और सबसे लास्ट वाले के लिए हमें थोड़ी सी सलाइयाँ को यूज़ करना पड़ता है। ये देखिए छोटी वाली मिर्चें तो तुरंत भर जाती हैं बड़ी आसानी से।
ये देखिए, बहुत आसानी से। मिर्च का ये ख्याल रखना है भरते समय कि बहुत ज़्यादा आप इसको एकदम ठूंस ठूंस के ना भर दें बिल्कुल, और ना ही जो है ना बहुत पोली हो जाए कि बिल्कुल, क्योंकि ये हल्का हल्का भरना है, बहुत ज़्यादा नहीं, इसलिए कि इसमें तेल जाएगा। जब हम पूरा तेल डालेंगे इसमें तो तेल इसमें जाएगा और मसाले फूलेंगे फिर, इसलिए बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं छोड़ना है और बहुत ज़्यादा भी नहीं भरना है। तो इस तरह से आप देख लें कि बहुत ज़्यादा टाइट ना हुआ हो। और छोटा वाला तो आपने देखा कि बहुत आसानी से भर गया। अब ये बड़े वाले को मैं भर रही हूँ। इसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है, थोड़ा टाइम भी लगता है, लेकिन ये अचार बहुत ही सदाबहार होता है, साल भर रहता है। अगर साल भर से ज़्यादा भी अगर बच गया हो तो भी इस्तेमाल हो जाता है। और इसमें एक बात का ख्याल और भी रखना है कि तेल आप हमेशा इसमें अच्छा वाला डालें, बढ़िया अगर कच्ची घानी का हो, क्योंकि तेल अगर ख़राब हो जाता है तो अचार चाहे बच भी जाए लेकिन तेल के कारण अचार ख़राब लगता है खाने में। ये देखिए, इसको ख्याल रखना है कि मिर्चों में छेद ना हो जाए, आराम आराम से इस तरह से मिर्च अच्छे से भर जाती है। ये देखिए, और थोड़ा थोड़ा दबा दबा के देख लीजिए कि भरी है कि नहीं। जैसे कि देखिए यहाँ पे भरी नहीं है, तो अभी थोड़ा सा हमें प्रेस करना होगा। थोड़ी सी मेहनत इस अचार में लगती है ज़रूर, लेकिन बहुत बढ़िया बन के तैयार होता है और लंबे टाइम तक चलता भी है। कभी भी अगर आप लिट्टी वगैरह बनाएं तो बहुत काम भी आता है, पराठे के साथ खाएं, किसी भी डिनर या लंच के साथ आप परोस सकते हैं, बहुत बढ़िया लगता है। लोग समझते हैं कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं है, बस करने भर की देर है। अगर हाथ आपको पीले पीले नहीं करने हैं या जलन से बचना है तो आप ग्लव्स का यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये मिर्च पूरी भर गई है, लेकिन थोड़ी सी ये हल्की हल्की दब रही है। ऐसे ही भरना है जिससे कि तेल अंदर तक जा सके जब हमें जार में डालना है तो, और मसाले फूल सकें। तो चलिए इसी तरह से सारे मिर्च मैंने दो तीन भर लिए हैं, सारी मिर्च भर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने सारी मिर्चें भर ली हैं और ये मैं इसलिए दिखा रही हूँ कि जितना मसाला था उसमें ये एक बाउल ये मसाला बच गया है, क्योंकि 500 ग्राम मिर्च में से 4-5 मिर्च हमारी ख़राब चली गई थी, ये अक्सर होता है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि सारी मिर्चें कैसे भर गई हैं। ये देखिए, ये सारी मिर्चें हैं जो मैंने भर दिया है। और एक आध दो मिर्च तो यहाँ पर से देखिए, ये थोड़ी सी, ये देखिए, ये थोड़ी ज़्यादा वहाँ से ख़राब हो गई थी तो मैंने इसको कट कर दिया, दोनों साइड से भर भर दिया है। आपके साथ भी अगर ऐसे हो जाए तो उस मिर्च को फेंके नहीं और इस तरह से इसको आप भर सकते हैं। ये देखिए, और टॉप पे जब आप आएँ तो इस तरह से इस पे थोड़ा सा थोड़ा सा दबा दें, जिससे कि तेल अगर हम डालें जार में तो वो निकल ना जाए। तो चलिए अब मैं इसको जार में भर लेती हूँ। इसी जार में मैं भर लेती हूँ। ये देखिए, तो पहले बड़ा बड़ा वाला मैं डाल रही हूँ। ये हमने सारा मिर्च इसमें भर दिया है जार में। अब ऊपर से हमें तेल डालना है, धीरे धीरे से तेल डालना है डूबने तक। और ये अचार हमें खाने को मिल जाएगा, एक महीने के बाद ही खा सकते हैं हम। इसमें अगर आप जल्दी तैयार करना चाहते हैं तो इसको धूप में रख दीजिए दो चार दिन, और नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है, छाए में रख सकते हैं। और जल्दी खाना है तो इसको पूरा तेल से भरे नहीं, और अगर आराम आराम से खाना है बाद में तैयार हो जाने पे तब इसको पूरा तेल इतना भर देना है। धीरे धीरे मिर्च थोड़ी सी बैठ जाएगी, थोड़ी कम होगी, श्रिंक होगी और मसाले फूलेंगे, मतलब कम भी होगा और ज़्यादा भी होगा। तो फ्रेंड्स, हमने कहा था कि पंच फोरन क्या है मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो ये है मोटा वाला सौंफ, ये है काली राई, और ये है अजवाइन, और ये है मेथी दाना। ये चारों चीज़ें एक चम्मच है, एक एक चम्मच है बड़ा चम्मच से, और ये है बड़े चम्मच से आधा चम्मच है ये। तो इन सबको मिला के ही पंचफोरन बनता है, जिसको कि हमने ढाई बड़ा चम्मच डाला है मसाले में। तो आप भी ऐसे कीजिए, और अगर बच जाए तो आप किसी भी सब्जी में डाल सकते हैं, सूखी या गीली किसी भी सब्जी में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। मैं अलग-अलग डालती, लेकिन पंचफोरन के नाम से मैंने डाल दिया, एक ही बात है। तो ये देखिए, 200 ग्राम मुझे लगा था मसाले में तेल, और ये दो बार मैंने ये डाल दिया। ये देखिए, थोड़े दिन बाद मिर्च थोड़ी सी नीचे जाएगी, बैठेगी, तो अपने आप ये कवर हो जाएगा तेल से। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसको ट्राई करते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक भी कर दें, और सब्सक्राइब के साथ-साथ बेल आइकन प्रेस करके हमें ऑल भी कर दें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you.